Hello my dear students, happy Republic Day to all of you. आज 26 जनवरी है और कल से जेईई मेन का एग्ज़ाम शुरू हो रहा है, इसलिए ये वीडियो बहुत ज़रूरी था मुझे बनाना। आप सबको मैं बताना चाहता हूँ, जिसका भी एग्ज़ाम कल है उनके लिए, कि एग्ज़ाम से एक दिन पहले कुछ पढ़िए नहीं। आप आराम से, कल एग्ज़ाम आपका है, कल फर्स्ट सेटिंग सेकंड सेटिंग में एग्ज़ाम होगा, आप आराम से खाना पीना खाइए, सोइए, रिलैक्स होकर के। सुबह में उठिए, सुबह में उठने के बाद अपना जो फॉर दो तीन घंटा आपके पास समय है उसे नहा के पूजा पाठ अपना कीजिए और जो फार्मूला का कॉपी आप बनाए होंगे फार्मूला को एक बार देख लीजिए। सेंटर पे जो टाइम आपको दिया गया है रिपोर्टिंग टाइम, उसे आधा घंटा पहले कम से कम पहुंचिए, क्योंकि अगर आधा घंटा पहले पहुंचोगे तो जो प्रोसीजर वहाँ पे होगा उसको फॉलो करोगे, जो डॉक्यूमेंट्स आपको बोला गया उसको लेकर जाइए, हॉल टिकट लेकर के अपना प्रॉपर जाइए, क्योंकि एग्ज़ाम के मतलब लास्ट मोमेंट पे पहुंचने पे बहुत हरिअप हो जाता है और उतना ही देर में कुछ टेंशन हो जाता है बच्चों को, जिसकी वजह से उनका एग्ज़ाम गड़बड़ा जाता है। इसलिए सबको अवॉइड कीजिए, इसलिए प्रॉपर टाइम पे पहुंचिए, क्योंकि आपके अब कल के आधे घंटा और दो घंटे पढ़ने से कुछ होने वाला नहीं है, जितना पढ़ लिए वो काफ़ी है। अब दूसरी बात यह भी है कि जितने भी स्टूडेंट्स जेईई मेन का एग्जाम दे रहे हैं फर्स्ट फेज का, उनके लिए सबसे अच्छी बात यह है कि उनको पता है कि उनको सेकेंड चांस मिलने वाला है, फिर अप्रैल में दूसरा फेज होगा, तो आप एकदम ही टेंशन न लो, एकदम पूरा रिलैक्स होकर जाओ कि अगर कहीं कोई मिस्टेक भी होगा तो सेकंड एग्जाम में उसको रेक्टिफाई करने का, उसको मतलब ढंग से प्रिपरेशन करने का बहुत मौका रहेगा आपके पास। रिलैक्स होकर के एग्जाम दोगे तो डेफिनेटली आपका परफॉर्मेंस बेटर होगा और जितना आप डिजर्व करते हो उतना मार्क्स आपको आएगा। एग्जाम के जो रिजल्ट होते हैं एक दिन के पढ़ाई से होता नहीं है, पूरे एक साल दो साल तक बच्चे पढ़ते हैं, फिर उसके बाद एग्जाम होता है। थ्री आवर्स के एग्जाम बच्चे के पूरे टैलेंट का टेस्ट ले भी नहीं सकता है, ये भी एक बात है। इसलिए रिलैक्स होकर के क्वेश्चन पेपर मिले तो जिस पेपर में आप सबसे ज़्यादा कंफर्टेबल हो, फिजिक्स केमिस्ट्री में जो भी आपको लगता है कि ये ज़्यादा आपके लिए फेवरेबल है, उसी पार्ट को पहले शुरू करो और इत्मीनान से बनाओ। जो जो सेक्शन पढ़े हो उसको बनाते चलो, आगे आगे बढ़ो, अनवांटेड टाइम बहुत ज़्यादा नहीं दो। पहले दू, और दूसरी बात याद रखो कि आपको पूरा क्वेश्चन नहीं बनाना है, आपको टॉप नहीं करना है। जो बच्चा टॉप नहीं करने के बारे में सोच करके एग्जाम देता है वो टॉप कर जाता है, लेकिन अगर पहले से ही एक प्रेशर अपने आप पे माउंट कर लोगे कि नहीं हमको ये एक भी क्वेश्चन गलत हो जाएगा तो फिर ये हो जाएगा, तो, तो फिर आपका एग्जाम गड़बड़ हो जाएगा। इसलिए आप रिलैक्स होकर एग्जाम दीजिए। एक दो क्वेश्चन नहीं बनता है फिर भी नर्वस नहीं होना है, दूसरा बनेगा। अगर लग रहा है कि नहीं डायरेक्शन गड़बड़ा तो उसको छोड़ते हैं, अगला क्वेश्चन बनाते हैं। जिस जिस जो जो सेक्शन में कंफर्टेबल है उसके क्वेश्चन को पढ़ो, फटाफट उसको बनाओ और किसी भी एक सब्जेक्ट का टाइम दूसरे पे नहीं दो।
क्योंकि कोई एक सब्जेक्ट में 25 क्वेश्चन आपको करना है तो मैक्सिमम 100 मार्क्स का ही होगा। ऐसा नहीं है कि उस पर दो घंटे समय दे दोगे तो 100 मार्क्स आपका 200 हो जाएगा, ऐसा नहीं होगा। इसलिए हर सब्जेक्ट के टाइम जो अलॉट है अलॉटेड है उस पर दो। हाँ, अगर आप किसी दो सब्जेक्ट में बहुत अच्छा आप हो, एक में उतना आप अच्छे से प्रिपरेशन नहीं किए हो, तो जिस दो को अच्छे से प्रिपरेशन किए उस पर प्रॉपर टाइम दो, क्योंकि जेईई मेन एग्जाम में कोई इंडिविजुअल कट ऑफ नहीं होता है। जेईई मेन एग्जाम में ओवरऑल एग्रीगेट देखा जाता है। तीनों सब्जेक्ट मिला करके अगर आप जो स्कोर करोगे वही आपका डिसाइडिंग होगा, वही आपके परसेंटाइल के लिए रिस्पॉन्सिबल होगा। इसलिए आप दो सब्जेक्ट से नंबर लाओ या तीन सब्जेक्ट बनाकर नंबर लाओ, ये इससे कोई मैटर नहीं करता है। मैटर ये करता है कि आप कितना एग्रीगेट स्कोर किए हो। इसलिए अगर तीनों सब्जेक्ट अच्छे से पढ़े तो तीनों को कवर करो प्रॉपर, अगर कोई दो को अच्छे से किए हो तो दो से ज़्यादा आप करो, एक और तीसरे को जिसको भी आप उतना अच्छे से नहीं किए हो उसमें से जो दो चार क्वेश्चन आपसे बनता है उसको बनाओ। लेकिन टाइम मैनेजमेंट प्रॉपर करो एग्जाम में, और इसके लिए आपको पहले से कोई प्लानिंग की ज़रूरत ही नहीं है। एग्जाम का टाइम मैनेज इंस्टेंट होता है और कोई भी इंस्टेंट प्रॉपर प्लान एग्जीक्यूट करने के लिए दिमाग को फ्रेश रहना बहुत ज़रूरी है और किसी भी तरह के टेंशन से फ्री रहना ही बहुत ज़रूरी है। ये मेरा वीडियो सारे बच्चों के लिए बहुत ज़रूरी है, इसलिए सभी गार्जियन या बच्चा जो भी है इसको बात को सुनो और फॉलो करो। इस वजह से आप कोई लोड लेकर नहीं जाओ। और आपके पास अच्छी बात है कि मौका है दूसरा एग्जाम जिसमें आप अच्छा कर सकते हो। अगर कोई सब्जेक्ट एग्जाम दे रहे हो अच्छा नहीं आया, कुछ क्वेश्चन गड़बड़ा गया, तो आपके पास दूसरा मौका है, आपके पास दो माह समय रहेगा। आप आराम से रिवीजन करो, प्रॉपर करो, जिस भी कोचिंग इंस्टीट्यूशन के अंदर में हो, जिस भी टीचर के अंदर में, गाइड के अंदर में हो, प्रॉपर उनके पास जाओ, अपने प्रॉब्लम को शेयर करने का मौका रहेगा आपके पास। इसलिए डोंट वरी, टेंशन न लो, आप आराम से खाओ पियो और कल के एग्जाम का तैयारी करो। कल का एग्जाम में कोई तैयारी नहीं करना है, आराम से खाइए पीजिए, रिलैक्स होकर सोइए, सुबह में उठिए, भगवान का नाम लीजिए जिस भी धर्म को आप मानते हैं, और फिर माता पिता का भी आशीर्वाद लीजिए और अपने सेंटर पर जाइए। आधा घंटा पहले रिपोर्टिंग टाइम से आधा घंटा पहले पहुंचिए। लेकिन जिसका एग्जाम कल नहीं है, जिसका एग्जाम 28, 29, 30, 31 इस तरह से या एक दो फरवरी तक एग्जाम है, उनके पास तीन चार दिन समय है। वो इस समय में बहुत अच्छे से कर सकते हैं, सारे सब्जेक्ट को अच्छे से रिवाइज कर सकते हैं, जो जो आपका ग्रे एरिया है उस पर भी फोकस कर सकते हैं। पर डे आपके ही आपको लगभग पंद्रह सौ सोलह घंटा पढ़ना है, तो उस हिसाब से आपके पास बहुत टाइम है, तो आप बहुत अच्छे से कर सकते हो। हर चैप्टर, कोई चैप्टर आप छोड़ नहीं सकते हो। केमिस्ट्री में ट्वेंटी चैप्टर है, फिजिक्स में भी ट्वेंटी चैप्टर है, इसको आपको करना है। छोटे छोटे चैप्टर से भी सबसे क्वेश्चंस आएंगे, क्योंकि ट्वेंटी फाइव क्वेश्चन है और ट्वेंटी चैप्टर है, इसलिए हर चैप्टर से क्वेश्चन आना फिक्स है, इसलिए किसी चैप्टर को आप छोड़ नहीं सकते हो। हाँ, जिसको एकदम ही नहीं पढ़े उसको आप छोड़ सकते हो। इसे केमिस्ट्री में एक टॉपिक आपका हमारा रहता है सम बेसिक मतलब कॉन्सेप्ट ऑफ ऑर्गेनिक केमिस्ट्री, वो उस बहुत बड़ा सेक्शन है, उसमें मतलब मोल कॉन्सेप्ट है, रेडॉक्स है, टाइट्रेशन है, सब कुछ है, तो उसको पक्का कर लीजिएगा आप सब, क्योंकि उससे दो तीन क्वेश्चन भी आ जाता है।
फिर से प्यूरिफिकेशन ऑफ ऑर्गेनिक कंपाउंड्स, उसका वीडियो मैं बना दिया, उसको भी अच्छे से आप देख लो। उसे कंप्लीट वीडियो को मैं लोड कर दूंगा कल तक, आज तक, आज रात में भी लोड कर दूंगा। तो जिसको जिसको उसको अच्छे से देख लेना है, उससे एक या दो क्वेश्चन आ सकता है। उसके बाद सॉल्ट एनालिसिस से भी क्वेश्चन पूछ सकता था। सॉल्ट एनालिसिस बहुत डाइवर्सिफाइड है, बहुत बड़ा सेक्शन है, तो पूरा का पूरा तो करना, इतना कम टाइम याद करना पॉसिबल नहीं है। लेकिन जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन मुझे लगता है उसका वीडियो मैं बना दूंगा, उसको आप देख लेना। उतना से क्वेश्चन आएगा तो कर देना, वरना छोड़ देना, राइट। उसके लिए जो आप पढ़े हो उसको छोड़ने की जरूरत नहीं है। ऑर्गेनिक कंपाउंड्स का भी टेस्ट होता है जिसका टू द डायरेक्ट क्वेश्चन आता है, फिनॉल का, अल्कोहल का, कार्बोक्सिलिक एसिड का, एल्डिहाइड का, तो, तो उसके भी टेस्ट का नेम मैं डिस्कस कर दूंगा, आपको बता दूंगा, उसका एक वीडियो बना करके आप डायरेक्ट उस वीडियो को सुन लेना, एक घंटा आधा घंटा समय दे करके। उससे रिलेटेड क्वेश्चन आएगा तो कर देना, नहीं आएगा तो आप छोड़ देना। इसलिए बहुत ज़्यादा उस सब चीज़ उस सेक्शन को लोड नहीं लेना है, वो मैं आपका काम आसान कर दूंगा वो। लेकिन बाद में जो पढ़े हो ऑर्गेनिक केमिस्ट्री के रोड मैप प्रॉब्लम को अच्छे से करना बहुत ज़रूरी है। पूरे ऑर्गेनिक केमिस्ट्री के रोड प्रॉब्लम में जितने भी आईटी क्वेश्चन बैंक में क्वेश्चन है या जेई का क्वेश्चन है, उसको पर दस पंद्रह क्वेश्चन बीस क्वेश्चन पर डे अगर बनाते हो तो मुझे नहीं लगता है कि बहुत ज़्यादा दिक्कत होगा आपको। तो पूरा ऑर्गेनिक केमिस्ट्री का क्वेश्चन बनाने के लिए कैपेबल हो कि पूरा प्रिपरेशन आपका हो चुका है। उस तरीका से इनऑर्गेनिक सेक्शन इस बार बहुत सारा डिलीट कर दिया है। तो पीटी और पीटी से रिलेटेड जो पी ब्लॉक है उसके प्रॉपर्टीज में जो क्वेश्चन होंगे, उसके केमिकल बॉन्डिंग, उनका हाइब्रिडाइजेशन, उनके नॉर्मल कंपाउंड्स का boiling point, melting point, colour, ये सब सेक्शन पूछेगा। तो पीटी से रिलेटेड क्वेश्चन है, उसको भी आप सब अच्छे से कर सकते हो। एक बार प्रॉपर आप देख लेना तो उससे भी वो भी हो जाएगा, वो बहुत मुश्किल नहीं है। ओके, पीटी से जो क्वेश्चन इस बार आएगा, P block, PT, chemical bonding सब मिलाकर मिक्स होकर क्वेश्चन आएगा। मैं इनऑर्गेनिक केमिस्ट्री में मेन बचा दो, एक कोऑर्डिनेशन केमिस्ट्री, दूसरा डीएनए ब्लॉक। उसको आप पूरा अच्छे से करके जाना। वो डीएनए ब्लॉक और कोऑर्डिनेशन केमिस्ट्री दोनों मिला करके कम से कम तीन या चार क्वेश्चन रह सकता है इस बार। और तीन क्वेश्चन का मतलब बारह नंबर, चार क्वेश्चन सोलह नंबर, मीन्स बहुत बड़ा मेजर वो कंट्रीब्यूशन होगा। तो उस सेक्शन को आप नहीं छोड़ सकते हो। और उसमें जो जो भी दिक्कत है आप मुझसे शेयर कर सकते हो। उसका कोऑर्डिनेशन केमिस्ट्री का वीडियो बनाया हुआ हूँ और डीएनए ब्लॉक का भी है, जो आपको प्रॉब्लम है उसको आप देख सकते हो, उसको पढ़ सकते हो, जो दिक्कत हो पूछ सकते हो। तो ये हुआ। इसलिए जिसका एग्जाम कल है वो कुछ नहीं करे, अब आराम से एग्जाम के <laughs> इंतजार करे। और जिसके एग्जाम में दो तीन दिन समय है वो आप इस तरह से कर सकता है, अपने टाइम का जुडिशियस यूज कर सकता है। पंद्रह सोलह घंटा से कम पढ़ने से काम नहीं चलेगा। एग्जाम के वीक में, जिस वीक में एग्जाम रहता है उसे बच्चे के पास इन्फिनाइट कैपेसिटी आ जाता है अच्छा करने का, इसलिए आप उसको पहचानो। पर डे एक आप टेस्ट दो, और क्योंकि टेस्ट देना बहुत ज़रूरी है, जेईई मेन का आप जितना ज़्यादा टेस्ट दोगे उतना ज़्यादा उस मोड में रहोगे और उतना आप रिलैक्स फील करोगे अपने रियल एग्जाम में। ओके, थैंक यू. तो यह रहा और मेरा आप सबके लिए बेस्ट ऑफ लक, आपका एग्जाम बहुत अच्छा हो। और मैं ही हूँ आपका गुरु और आपका दोस्त, आपका गार्जियन इंजीनियर Arvind Thakur. और इस तरह से अपने चैनल पे आपके लिए वीडियो बनाता रहूँगा और आपको मोटिवेट करता रहूँगा। जो भी दिक्कत है आप मुझसे संपर्क कर सकते हो। Okay, thank you.